गावा प्रखन मुख्यालय में बनाए गए महिला सोचालय को परविक्षिका के द्वारा विगत कुछ महिनों से ताला लगा कर बंद रखने से वहां के कर्मियों सहीत आने जाने वाली महिलाओं को काफी परेशानी हो रही है लगतार बंद रह रहे महिला सोचालय और इससे होने वाली परेशानी को देखते हुए शुक्रवार को जम कर दरजनों से विकाओं ने परविक्षिका अनिता यादव के खिलाप सोचालय के बाहर विरोध जताया मौकेपर उपस्तित सेविका संजु देवी ने बताया कि सेविकाओं को प्रखंड मुख्यालय में कई कारे करने पड़ते हैं जिसके कारण उनका प्रखंड मुख्यालय आना जाना लगा रहता है ऐसे में वहां बनाये गए महिला सोचालय को परविक्षिका अनिता यादव के द्वारा विगत कुछ महीनों से बंद कर दिया गया है जिससे इन्हें काफी परिसानियों का सामना करना पर रहा है साथी बताया गया कि कई बार उनके द्वारा सोचालय में लटके ताले को खुलवाने की मांग भी की गई लेकिन यह करकर टाल दिया गया कि यहां सोचालय आप लोगों के लिए नहीं बनाया गया है ऐसे इस्थिती में जब महिलाएं प्रखंड कार्यालय में हो और उन्हें सोच के लिए जाना हो तो वे कहा जाए इसको लेकर इन्होंने वीडियो से मांग की कि प्रखंड कार्यालय में बनाये गई इस महिला सोचालय को बंद रखने के जगा खुल दिया जाए और परेवेक्षी का नितायादव को सक्त निर्देश दिया जाए कि महिला सोचालय के गेट में ताला नहीं लगाए जिससे सभी महिलाओं को परिशानी से मुक्ति मिल सके इधर परिवेक्षिका नितायादव ने कहा कि सौचाले के गेट में इनोंने ताला नहीं लगाया है इस संबंध में प्रभारी बीडियो संतोस प्रजापती ने कहा कि सारवजनिक सौचाले पर सबका अधिकार है या सौचाले किसी एक के लिए नहीं बनाया गया है सभी महिलाओं के हित के लिए इसका निर्मान किया गया है मामले की जाचकर सौचाले में लगे ताले को खुलवा दिया जाएगा मौके पर संजु देवी, गुलसा नारा, संयुक्ता देवी, जोती देवी, सुनीता देवी, आसा देवी, आर्ती गुमारी, कल्यानी पांडे, कंचन देवी, रेखा देवी, चंचला देवी समयत कई सेवी काएं मौजूद थी टॉयलेट नहीं रहने के कारण यहां की सेवी काम को भारी दिकत का सामना करना पड़ रहा है, सभी को ब्लॉक से बाहर केंपस के बाहर जाना पड़ता है, सौचाले रहते हुए भी यहां पर ताला लगा हुआ है, चाभी मांगने पर ऑफिस से कहा जाता है, यहां पर किसी क का परशनल नहीं है आप लोग परशनल चाभे मांगें आप लोग के लिए अलग सवचाले पनेगा इस सवचाला ओफिस से बोना जाता है को बोलते है क्या नाम उंकर अनीता जाते है